नमस्कार दोस्तों, कैसा है आप सभी? I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे। और इस वीडियो को देखने के बाद आप सभी के डॉग्स, कुत्ते भी बहुत ही अच्छे होने वाले हैं, हेल्दी होने वाले हैं, क्योंकि ये जो वीडियो है वो आप सभी के डॉग्स के लिए बहुत ही लाभदायक साबित होने वाला है, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको ऐसी जानकारी देने वाला हूं जो जानकारी अगर आपने प्राप्त कर ली और उसको फॉलो कर दिया तो आप अपने डॉग्स की 80% डिजीज यानी 80% बीमारियां समाप्त कर लेंगे, यानी 80% बीमारियां आपके डॉग को छू भी नहीं पाएगी। तो साथियों आइए वीडियो शुरू करते हैं।
अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और पास में जो बेल वाला बटन है उसे दबाना ना भूलें।
साथियों, मैं दीनदयाल ramawat आप सभी का एक बार फिर से हमारे चैनल में स्वागत करता हूं। साथियों, हम हमारे डॉग सेक्शन में हमेशा डॉग से जुड़ी हुई कोई ना कोई जानकारी, किसी ना किसी बीमारी के इलाज, रख रखाव, घरेलू इलाज और एलोपैथी ट्रीटमेंट सब आपके लिए लेके आते हैं। उसी प्रकार से आज हम कुत्तों की deworming यानी कुत्ते के पेट के कीड़े मारने की जो दवा है उसके बारे में आपको बताने जा रहे हैं और विस्तृत जानकारी कंप्लीट उसको कैसे देना है, किस समय देना है, किस तरीके से देना है, सभी आ, हम आपको बताने जा रहे हैं। तो साथियों, सारी की सारी जानकारी अपने अंदर जहन में डालने के लिए वीडियो को अंत तक देखते रहें। साथियों, हमें हमारे डॉग्स को क्या-क्या खिलाना चाहिए, क्या-क्या नहीं खिलाना चाहिए, क्या आहार हमारे डॉग के लिए बहुत ही ज्यादा पौष्टिक होगा यानी संतुलित आहार होगा, इसके बारे में मैंने अलग से वीडियो बनाया था आपके लिए, वो आई बटन में और एंड स्क्रीन में उपलब्ध है। आप देख करके डॉग्स को जो आहार देना है उसके बारे में अच्छी तरह से जानकारी ले सकते हैं। लेकिन साथियों, अगर आप कोई भी आहार अपने डॉग को दे रहे हैं या कोई भी विटामिन्स, मिनरल्स, पेडिग्रीज कुछ भी आप अपने डॉग को दे रहे हैं या आपका डॉग बीमार है और उसको कोई भी आप दवा दे रहे हैं, तो वो दवा, वो भोजन, वो विटामिन्स बगैर deworming के किसी भी काम के नहीं है। यानी अगर आपने अपने डॉग को पेट के कीड़े मारने की दवा नहीं दी है तो बाकी सभी चीजें बेकार है। यानी कि deworming करना डॉग के लिए बहुत ही ज्यादा जरूरी है। साथियों, डॉग के शरीर में दो प्रकार के कीड़े पनप जाते हैं। पहली प्रकार के जो कीड़े हैं वो होते हैं डॉग के अंदर, यानी वो राउंड वर्म्स हो सकते हैं, टैप वर्म्स हो सकते हैं या फ्लैट वर्म्स हो सकते हैं। यानी कि कई प्रकार के वर्म्स जो है वो dog ke pet में पैदा हो जाते हैं, वो किसी भी कारणवश हो सकते हैं। उसके सभी कारणों को और लक्षणों को मैंने अलग वीडियो में आपको दिखाया था, जो आई बटन में उपलब्ध है एंड स्क्रीन पर उपलब्ध है, आप देख सकते हैं। तो जो लक्षण डॉग में दिखाई देते हैं पेट में कीड़े यानी ये वर्म्स पैदा होने के बाद उनमें है नॉर्मली जो है वो है आंखों से पानी आता है, मुंह में से पानी आता है। डॉग को हम बहुत कुछ खिला रहे हैं उसके बावजूद वो सुस्त रहता है, खाना पीना भी कम कर देता है, कई बार उसको खुजली हो जाती है, कई बार दस्त तो कई बार उसको वोमिटिंग हो जाती है। और साथियों डॉग जो है हमेशा सुस्त एक तरफ पड़ा रहता है, जैसे बीमार की तरह रहता है। तो ये सभी लक्षण आपके डॉग को दिखाई दें। इसके अलावा एक प्रमुख लक्षण अगर deworming की आवश्यकता है आपके डॉग को, तो एक प्रमुख लक्षण दिखाएगा कि डॉग चारों तरफ घूमेगा और अपनी पूंछ को काटेगा। अगर ऐसे लक्षण भी अगर आपको दिखाई दे तो आप समझ जाइएगा आपके डॉग को deworming की बहुत ज्यादा जरूरत है। दूसरे प्रकार के परजीवी साथियों होते हैं डॉग के शरीर के ऊपर, यानी टिक्स, माइट्स वगैरह कई प्रकार के परजीवी डॉग के शरीर के ऊपर होते हैं। उनके लिए हमने अलग वीडियो बनाया है, वो आपको हम एंड स्क्रीन में या वीडियो में दिखा देंगे। तो साथियों इस वीडियो में विशेष तौर से मैं dog ki deworming यानी पेट के कीड़े मारने की दवा आपको बताने जा रहा हूं। तो वो जो दवा है वो आपको किस समय देनी है। आपका डॉग जब 15 दिन का हो जाता है, 2 वीक से ज्यादा हो जाता है, उसी समय से आप deworming शुरू करवाते हैं। और हर 15 दिन के अंतराल से जब तक वो 2 महीने का नहीं हो जाता तब तक आप हर 15 दिन के अंतराल से उसकी deworming करवाएं। उसके बाद आप जब तक वो 6 महीने का नहीं हो जाता तब तक आप हर महीने उसकी deworming करते रहें। उसके बाद जब वो 6 महीने से बड़ा हो जाता है उसके बाद उसकी जो deworming है वो हमें 2 महीने या 3 महीने से करनी है। 2 महीने से किस लिए साथियों? जो डॉग नॉन वेजिटेरियन है, जिनको हम चिकन मटन मच्छी वगैरह देते हैं, उनकी deworming 2 महीने से होना जरूरी है। और जो डॉग वेजिटेरियन है उनकी deworming 3 महीने से हो जाए तो भी कोई बात नहीं है। यानी हमें हमारे dog ki deworming का जो मैंने शेड्यूल बताया आपको, उस शेड्यूल से deworming करवाना अति आवश्यक है, बहुत ज्यादा जरूरी है। साथियों आज इस वीडियो में हम डॉग को जो deworming के लिए दवाएं दी जाती है उसके बारे में आपको बताएंगे। तो जो देसी दवाएं हैं, हमारी घरेलू जो फॉर्मूले हैं, उनके लिए मैंने आपको पहले वीडियो में जो हमारा deworming का पहला वीडियो था उसमें मैंने आपको बता दिया है, आप एंड स्क्रीन पे या आई बटन में देख सकते हैं। लेकिन इस वीडियो में मैं आपको एलोपैथी में कौन-कौन सी दवाइयां हमारे डॉग को देनी है वो मैं आपको बताने जा रहा हूं। तो साथियों जो मेन दवा है, यानी कि जो हम छोटे पपीज पिल्ले को देंगे जो 6 महीने से छोटे हैं, उनको जो हम दवा देंगे वो दवा है साथियों पायरामेंटल एम्बोनेट और फेबांटेल का जो लिक्विड आता है, सस्पेंशन आता है, वो सस्पेंशन हमें हमारे पपीज को देना है जो छह महीने से छोटे हैं। और जो शेड्यूल मैंने अभी आपको बताया है उसके हिसाब से वजन को देखते हुए हम देंगे। अगर आपके पपीज का वजन एक किलो है, यानी आपका जो डॉग है वो एक किलो का है, तो आप उसको एक एम एल दवा दें। अगर दो किलो वजन है तो दो एम एल दे दें। इसी प्रकार से छह महीने तक का जो हमारा पप्पी है उसको हमें ये दवा देनी है। और साथियों, देने का तरीका भी मैं आपको बता देता हूं। आप शाम के वक्त दें और देने से एक घंटा पहले और दो घंटा बाद हमारे पप्पी को कुछ भी खिलाएं पिलाएं नहीं, यानी उसको भूखे पेट हमें ये दवा देनी है। और दवा देने के लिए जितनी आप मात्रा लेंगे वो एक सिरेंज में भर लें और सिरेंज में भर के और आप अपने पपी के मुंह में दे करके इजीली पुश कर सकते हैं, कोई प्रकार की परेशानी नहीं होगी। और उसको थोड़ा सा ध्यान रखें कि उसको ड्रेंच की शिकायत ना हो, यानी आप हल्के हल्के पुश। इसके अलावा साथियों, जो छह महीने से बड़े डॉग है उनके लिए हमें टेबलेट यूज कर, करनी है। और वो जो टेबलेट है उसका जो कंटेंट है उसमें हमें प्रेजिक्विंटल, पेरेंटल पोमेट और फेनबेंडाजोल, ये तीनों कॉम्बिनेशन होना चाहिए। इस कॉम्बिनेशन की जो टेबलेट है वो हमें 10 किलो वजन पे एक टेबलेट देनी है। यानी अगर आपके डॉग का वजन 20 किलो है तो आप दो टेबलेट दे दें, 30 किलो है तो आप तीन टेबलेट दे दें, या इससे जैसे 20-30 किलो के जो भारी डॉग है उनके लिए अलग से भी बोलस आते हैं, टेबलेट्स आते हैं, वो भी आप दे सकते हैं। लेकिन ये टेबलेट जो है वो हमें छह महीने से बड़े डॉग को देना बहुत ज्यादा जरूरी है। इन दोनों तरीकों के अलावा साथियों, जो छह महीने से बड़े डॉग है उनको हम आइवरमेक्टिन की टेबलेट भी दे सकते हैं। और आइवरमेक्टिन की जो टेबलेट है वो हमारे 10 किलो के डॉग के लिए लगभग हम 5 एम जी की टेबलेट यूज करेंगे और उस हिसाब से, वजन के हिसाब से हम इसके जो मिलीग्राम्स हैं वो बढ़ा देंगे। तो साथियों, आइवरमेक्टिन भी बहुत अच्छा डिवर्मर है डॉग्स के लिए और इससे एक और भी फायदा होता है कि ये स्किन डिजीज में भी फायदा करता है। साथियों, मुझे आशा है कि आप जो मैंने dog ki deworming के लिए जो दवा बताई है वो आप दवा रेगुलरली अपने डॉग को देंगे। जिस हिसाब से मैंने शेड्यूल बताया है वो पूरा का पूरा शेड्यूल आप फॉलो करेंगे। और साथियों, अपने डॉग को जो कीड़े पेट में पनप जाते हैं उनको समाप्त करने की जो दवा लगातार आप देते रहेंगे, जिससे आपका डॉग एकदम से स्वस्थ और हेल्दी रहेगा। इसके अलावा जो भी आप उसको खाने के लिए देंगे उसका अच्छी तरह से डाइजेस्ट होगा और डॉग का जो स्वास्थ्य है वो हमेशा अच्छा बना रहेगा। साथियों, जो भाई हमारे इस चैनल पे नए आए हैं, जिन्होंने पहली बार हमारा वीडियो देखा है, वो नीचे लाल रंग वाला जो सब्सक्राइब वाला बटन है उसे जरूर दबा दें और बेल आइकन भी प्रेस कर लें ताकि डॉग से संबंधित आने वाली जो भी वीडियोस है वो आप तक सबसे पहले पहुंचे। और साथियों, इसी प्रकार से आप सभी जो सहयोग हमें बनाए रख रहे हैं उसे बनाए रखें और हमेशा हमारे चैनल को लगातार प्रमोट करते रहें। मैं आप सभी का इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद देता हूं कि इतने कम समय में हमारे चैनल को आप लोगों ने इतना प्यार दिया है। तो साथियों, ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए और अगर आपको अच्छा लगा है तो इसे लाइक जरूर कर दीजिए। हर रोज हम डॉग से संबंधित किसी न किसी जानकारी को लेकर आते हैं, तो इसी प्रकार से मिलते हैं अलग वीडियो में अलग जानकारी के साथ। धन्यवाद।